ओम नमः शिवाय। जय श्री रामचंद्र। श्री रामचंद्रम शरणम प्रपद्ये। आज गुरु पूर्णिमा के शुभ अवसर पर आप सभी को शुभकामनाएँ। जैसे कि कहा जाता है कि जो भी संबंध मनुष्यों में है, भाई, बहन, माता, पिता, मित्र, ये सभी संबंध पशुओं में भी हैं। लेकिन एक ऐसा संबंध मनुष्यों में है जो पशुओं में नहीं, वो है गुरु और शिष्य का संबंध। सही अर्थों में जिस मनुष्य ने गुरु ना बनाया, गुरु को ना पाया, वह सही मायनों में मनुष्य ही ना हुआ। तो आज के दिन ध्यान करना ना भूलें और फल, फूल, कपड़ा, धन, सोना, चांदी, पीतल, तांबे के बर्तन इत्यादि लेकर गुरु को समर्पित करें और गुरु का आशीर्वाद पाएँ। यदि आपके जीवन में गुरु के दर्शन नहीं हुए हैं, यदि अभी आप तक आपका गुरु योग नहीं बना है तो भगवान शिव को गुरु मानते हुए उनकी आराधना करें, उनकी साधना करें। और आज के ध्यान की बहुत ही महत्ता है। आज के दिन ही भगवान शिव ने सप्त ऋषियों को शिष्य रूप में स्वीकार किया था, जो कि आदि योगी सबसे पहले गुरु हैं योग और ध्यान के, और वहीं से यह हमारी योग की परंपरा मुझ तक और आप तक पहुँची है। तो आज हम भगवान शिव का ध्यान करें, उन्हें धन्यवाद करें हर एक श्वास के लिए जो हमारे भीतर है और बाहर है। हर एक श्वास चल रही है ना, इस बात को समझें, ये किस बात का प्रतीक है। हर एक श्वास प्रतीक है आशा का। अभी कुछ आशा है। अगर कोई आशा ना होती तो हम भी शमशान पहुंच गए होते, शमशान भूमि में हमारा भी शव पड़ा होता। अभी नहीं है ना, इसका मतलब कुछ आशा है जीवन से। तो आशावान रहिए, प्रत्येक श्वास के प्रति अपना धन्यवाद प्रकट करें और गुरु का आशीर्वाद पाएं। धन्यवाद। ओम नमः शिवाय। जय श्री रामचंद्र।